नमस्कार मैं हूँ आपके साथ मनीशा सिंग और आप देख रहे हैं एविपी गंगा लोगसभ़ चुनाव में बीजेपी को उत्तर प्रदेश में करारी हार मिली है या यू कह दें कि बीजेपी को जोरदार जटका लगा है इतनी बड़ी हार का अंदाजा तो पार्टी को दूर दूर तक नहीं था पार्टी लगातार सोच विचार में है आखिर ऐसा क्या हो गया वोटरों ने अपना मन बदल लिया जिसके बाद से पार्टी प्रदेश में अपनी हार की समीक्षा में जुट गई है बुदवार को लखनाओ में बीजेपी दफ्तर में प्रदेश अध्यक्ष भुपेंदर चौधरी और संगठिन महामंत्री धर्मपाल सिंग ने इसी को लेकर पार्टी पदाविकारियों के साथ बैठकी और वोटों में आई गिरावर्ट पर चर्चा की अब पार्टी जमीनी स्तर पर आकलन करनी की कोशिश कर रही है और उस वजह को जानने में जुटी है कि आखिरकार बीजेपी के साथ खड़े OBC और दलितों ने पार्टी से मूँ क्यों मोड़ लिया पार्टी के समर्थन में कम मददाता क्यों हुए? क्या पार्टी में किसी अंद्रूनी कलह के चलते ऐसा हुआ? या फिर इसके पीछे कोई और वज़ा है? या फिर किसी पार्टी ने बीजेपी की कोर वोट बैंक पर सेंधमारी की है? उत्रप्रदेश में इस बार बीजेपी के वोट प्रतीशत में 9 पीसित तक की गिरावट आई है जिससे पार्टी में हरकब मचा हुआ है? केंद्र में बीजेपी को पूर्ण वहुमत नहीं मिलने की सबसे बड़ी वज़ा उत्रप्रदेश ही है? बीजेपी अब हार की समीक जाकर ये जानने की कोशिश करेंगे कि सेंद मारी किसने की है? बीजेपी के वोटर्स क्यों दूर हुए है? वैसे भी आने वाले दिनों में प्रदेश की खाली 9 विधान सबा सीटों पर उक्चनाव भी होने हैं ऐसे में पार्टी अपनी तमाम कम्यों को दुरुस्त करने मे जुट गई है